अगर आपके पास एक solar panel है तो उसको तो आप आराम से जो है solar system में आप कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि चार्ज कंट्रोलर हो या इन्वर्टर हो, आप कोई भी जो है चार्ज या इन्वर्टर के साथ जो है आप solar जो है कनेक्शन कर सकते हैं एक solar panel के साथ। लेकिन आज इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आपके पास एक से ज़्यादा solar panel हो, मतलब दो, तीन या चार या पाँच या उससे भी ज़्यादा अगर solar panel हो, अगर आप लेना चाहते हैं, अगर आपके पास अभी फ़िलहाल एक ही solar panel है, आप सोच रहे हैं कि आपको और एक solar panel चाहिए या दो चाहिए, तो आपको एक से ज़्यादा solar panel आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और कौन-कौन सा जो है कनेक्शन होता है solar panel का, तो इसी की जो है इसी वीडियो के में आज बात करेंगे पूरा डिटेल्स इसके बारे में, आप solar panel किस किस प्रकार जो है कनेक्शन कर सकते हैं। तो इस चैनल पे आप जो है अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं Technical Beus चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन ऑन करके रखिएगा, क्योंकि solar रिलेटेड वीडियो और भी बहुत सारा टेक्निकल रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे आपको मिलता रहेगा। मेरा नाम है राजीव, तो चलिए शुरू करते हैं। तो solar system में जो है मेन टू टाइप का कनेक्शन होता है, एक जो है parallel जो है और एक जो है series connection. तो आपका जो है solar system के लिए, जैसे कि आपका घर में solar system आप लगाए हैं या दुकान दुकान में आप लगाए हैं या फिर कहीं छोटा मोटा ऑफिस में अगर आप solar system लगाए हैं, तो आपका solar system में कौन सा कनेक्शन करने से आपको बेहतर परफॉर्मेंस आपको मिलेगा, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको मिलेगा, वही आज आपको जो है स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक आप पूरा देखिएगा और जो है पेन पेपर के साथ मैं आपको जो है पूरा डिटेल्स दिखाऊंगा एक एक करके। और जो है दो टाइप का जो कनेक्शन होता है, ये parallel और series connection, इसमें क्या अंतर होता है वो भी आपको समझ में आएगा और आपको जो है कनेक्शन करने में भी बहुत ही आसानी होगा। जैसे कि आपका parallel connection आपका करने से आपको वोल्टेज एम्पियर में क्या डिफरेंस आपको मिलता है और series connection में आपको जो है वोल्टेज और एम्पियर में क्या डिफरेंस मिलता है, ये आपको पूरा मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो देखिए आपको मैं पेन और पेपर के साथ में आपको मैं दिखा रहा हूँ।
तो दोस्तों जो solar panel का कनेक्शन होता है, ये टू टाइप का कनेक्शन होता है, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर। ये आपका कनेक्शन जो होता है, ये आपका टू टाइप का कनेक्शन होता है दोस्तों। तो पहला जो कनेक्शन है दोस्तों, ये है आपका जो है ये series connection और दूसरा जो है वो है आपका parallel connection. तो दोस्तों ये टू टाइप का कनेक्शन होता है। इस टू टाइप कनेक्शन के साथ आप जो है क्या क्या जो है डिफरेंस आता है, इसका इसका जो डिफरेंस क्या आता है वो मैं आपको आज बताऊंगा। तो देखिए ये जो series connection होता है दोस्तों, इसका कनेक्शन कैसा होता है, तो जैसे कि मान लीजिए ये solar panel है, यहाँ पर मैं आपको जो है ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये जो देखिए आपका ये एक solar panel है, ये जो है दो solar panel है और ये जो है तीन solar panel है। मैं आपको तीन solar panel के साथ ही जो है आपको मैं डेमोस्ट्रेशन दिखा रहा हूँ, एक तीन solar panel के साथ ही आपको समझा रहा हूँ और इससे ज़्यादा भी करेंगे तो वही सेम ही रहेगा, ठीक है। तो ये आपको मैं नंबर दे देता हूँ, एक नंबर solar panel, ये है टू नंबर solar panel और ये जो है ये थ्री नंबर solar panel है दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो है अभी मैं प्लस और माइनस करके भी आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि ये टू वायर है, इसका एक जो है ये प्लस है और एक जो है ये माइनस है। इसका भी सेम है दोस्तों, एक जो है प्लस है और एक जो है ये माइनस है, इसमें भी सेम है, एक प्लस और एक माइनस। तो देखिए दोस्तों इसमें जो ये कनेक्शन होगा दोस्तों, ये सीरीज वाला कनेक्शन मैं दिखा रहा दिखा रहा हूँ आपको। ये जो है नंबर वन आपका जो है ये series कनेक्शन है, इसके बारे में आपको बता रहा हूँ। और इसका जो है बेनिफिट क्या है और इसमें जो है आपको क्या जो है वोल्टेज और एम्पियर में आपको क्या डिफरेंस मिलता है वो आपको पता चलेगा। तो देखिए ये आपका एक solar panel, दो solar panel और तीन solar panel. तो इस तीन solar पैनल का मैं आपको वाट भी दिखा देता हूँ सिंपल जो है इसका मैं 100 वाट करके मैं एग्जांपल के साथ आपको दिखा रहा हूँ और जितना भी वाट के साथ जो है ये एग्जांपल लेंगे वो सेम ही रहेगा। तो मैं 100 वाट पैनल के साथ जो है आपको मैं एग्जाम्पल के साथ दिखा रहा हूँ, जैसे कि ये भी 100 वाट, ये भी 100 वाट या ये भी 100 वाट। या दोस्तों ऐसा नहीं है कि ये तीनों 100 वाट से ही आपको मैं एग्जांपल में बता रहा हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये 100 वाट, ये 100 वाट, अगर ये जो है अगर 50 वाट भी है, ठीक है, मैं आपको मैं ब्रैकेट कर देता हूँ, सबको समझने में आसानी होगा। तो ये ये जो दोस्तों ये जो अगर 50 वाट का भी है तो भी कोई डिफरेंस नहीं है, सेम रहेगा। मतलब बात ये कि जो है solar panel होता है दोस्तों, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जो solar system होता है, solar system जो होता है दोस्तों ये टू टाइप का होता है, आप लोगों का पता ही है। पहला वाला जो solar system है होता है वो है 12 वोल्ट का होता है और दूसरा वाला जो होता है वो जो है ये 24 वोल्ट का होता है। टू टाइप का solar panel होता है दोस्तों, मतलब सिस्टम होता है। अगर आप 12 वोल्ट सोलर जो है पैनल यूज़ कर रहे हैं तो उसके हिसाब से भी आप समझ सकते हैं, या अगर आपके पास 24 वाट वोल्ट का solar system पैनल है तो वही उसके सब हिसाब से भी आप जो है समझ सकते हैं। तो ये 12 और 24 दो वोल्ट जो है solar system होता है दोस्तों। तो ये आपको मैं 12 वोल्ट के साथ मैं समझा रहा हूँ, ये जो है ये 12 वोल्ट के साथ मैं समझा रहा हूँ और 24 वोल्ट का भी सेम ही रहेगा, कैलकुलेशन सेम ही सबका होता है। तो मैं आपको सिर्फ ये समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो ये 12 volt solar panel के साथ मैं आपको मैं समझा रहा हूँ, जैसे कि ये एक दो तीन solar panel है और तीनों मान लीजिए कि 100 100 वाट का है या फिर 200 या एक पचास आपका वाट का solar panel है। क्योंकि बहुत लोगों का ये भी क्वेश्चन रहेगा कि आप मेरा पास अगर एक solar panel जो है 100 वाट का है और दूसरा जो है 50 वाट के साथ है तो उसका मैं क्या कनेक्शन कर सकता हूँ। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं दोस्तों। तो लेकिन मेन जो बात है, मेन जो पॉइंट है आपको दोस्तों वही समझना पड़ेगा कि आपको ऐसा नहीं होगा कि आपका ये जो दो solar system जो है, ये दो पैनल जो है, ये अगर आप मान लीजिए कि 12 वोल्ट का आपका है और ये जो है 24 वोल्ट का है, तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका सेम जो है सेम ही होना चाहिए। मतलब जैसे कि ये 12 वोल्ट का अगर है तो 12 वोल्ट का तीनों होना चाहिए, चाहे ये 100 100 या 50 हो या तीनों सौ हो, मतलब 50-50 वाट का आपका solar panel हो या 100 100 का हो या फिर 200 का हो या एक मान लीजिए कि 250 वाट का हो, एक जो है 100 वाट का हो, मतलब अलग-अलग आपका पैनल वाट से मतलब नहीं होता है। मेन जो होता है ये सिस्टम वोल्टेज का जो है, वोल्ट का जो होता है सिस्टम, solar system का, जैसे कि एक नंबर पे 12 वोल्ट या दो नंबर पे दो solar का सिस्टम होता है, 24 वोल्ट का हो या 12 वोल्ट का हो, तो वो आपको मेन रहने से वही आपको समझ में आएगा दोस्तों।
तो दोस्तों जैसे कि ये आपका 100 100 और 100 या फिर तीन जो है आपका 100 वाट या फिर 200 वाट और एक जो है 50 वाट के साथ आप समझ सकते हैं, मतलब कोई भी हो। तो इसका कनेक्शन अगर आप सीरीज़ में होता है, इसका सीरीज़ में होता है तो इसमें क्या है मेन जो है इसका जो कनेक्शन किया जाता है ये दोनों का, इस दोनों का जो कनेक्शन होता है इसका क्या डिफरेंस क्या आता है दोस्तों, एक जो है वोल्टेज का आता है, ठीक है दोस्तों, और एक जो आता है प्लस इसका एम्पियर में आता है, ठीक है। ये दोनों का जो है डिफरेंसेस मतलब होता है, दोनों का डिफरेंस जो है आता है दोस्तों। तो यही मैं आपको मैं दिखा रहा हूँ, एक करके आपको मैं बताऊंगा ये दोनों का जो है वोल्टेज और एम्पियर में क्या डिफरेंस आता है वही मैं आपको बताऊंगा। तो इसमें जो है देखिए जो अंतर होता है वोल्टेज और एम्पियर में ही सारा खेल होता है, इसका ही जो दो है डिफरेंट मेन पार्ट यही होता है इस कनेक्शन का ही जो है ये सीरीज़ और parallel connection जो होता है। तो अगर आप series connection कैसा है, कैसा होता है दोस्तों मैं आपको वो पहले बता देता हूँ। तो इस series connection देख लीजिए, ये जो है प्लस प्लस और प्लस, तीनों जो प्लस है, इस तीनों प्लस के साथ जो होता है दोस्तों ये ऐसा कनेक्शन होगा। देखिए जैसे कि यहाँ पर एक प्लस है तो ये प्लस जो है मेन एक निकल जाएगा यहाँ से, चाहे वो एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो या पाँच हो, ये एक आउटपुट रहेगा। या चाहे आप चाहे इसको आपका solar system में आप जो है चाहे आप इन्वर्टर में दे या चार्ज कंट्रोलर में दे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी साथ जो है इसके साथ डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं। आउटपुट आपको एक वायर यहाँ से फास्ट वाला जो है यहाँ से आपको मिलेगा। और उसके बाद जो है कनेक्शन कैसा होगा दोस्तों, देखिए ये प्लस जो माइनस वाला जो है माइनस के साथ कनेक्ट हो जाएगा प्लस पे, और इसका जो है माइनस है इसका भी माइनस का कनेक्ट कनेक्ट हो जाएगा प्लस पे, ठीक है। और ये इसका जो माइनस है ये डायरेक्ट चला जाएगा दोस्तों आउटपुट में। ये हो गया series connection, ठीक है दोस्तों, ये चला जाएगा आउट पे, आउटपुट पे चला जाएगा। तो ये आउटपुट में क्या मिल रहा है दोस्तों, प्लस, और इसमें जो है माइनस, इसमें माइनस मिल रहा है। ये माइनस और ये प्लस दोनों आउटपुट मिल गया। चाहे आप इसको चार्ज कंट्रोलर के साथ ज्वाइन कीजिए या फिर आप जो है इन्वर्टर के साथ इसको लगाइए। ये हो गया दोस्तों, ये series connection हो गया। और इसमें आपको क्या डिफरेंस आपको मिलेगा वही मैं आपको बता रहा हूँ अभी, इसको देखिए। तो दोस्तों इसमें जो है आपको अभी क्या मिलेगा, देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है कि 100 वाट है, 100 वाट है, 100 वाट है, तीनों 100 वाट का पैनल है। और इसका जो एम्पियर अभी जो है इसका वोल्टेज मैं आपको बता दिया हूँ दोस्तों, इस पैनल का वोल्टेज। अभी देखिए इसमें क्या डिफरेंस आपको क्या मिलेगा और इसमें जो आउटपुट आपको क्या मिलेगा, ये जो है वोल्टेज और एम्पियर का जो है पूरा जो है इसका ही डिपेंड होता है इस कनेक्शन का। तो ये वोल्टेज में क्या है दोस्तों, ये वोल्ट आपका जो मिलेगा, वोल्टेज जो आपको इसमें आता है वोल्टेज ये आपको होता है दोस्तों आ, जैसे कि देखिए ये जो 12 वोल्ट का solar system है तो 12 वोल्ट का कितना होगा, हर एक पैनल में कितना आपका जो है आउटपुट मिलता है, 12 वोल्ट का होता है, लेकिन जो आउटपुट मिलता है वो मिलता है दोस्तों 22 या 21, ऐसा ही देखिएगा solar panel के जो है पीछे लिखा रहता है, आपको मैं स्क्रीनशॉट पे मैं यहाँ पे दे देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो अगर आप ये कहेंगे दोस्तों कि ये 12 वोल्ट का सिस्टम है तो जो है आउटपुट कितना मिलता है, आउटपुट इतना ज़्यादा क्यों मिलता है, इतना ज़्यादा वोल्ट का क्यों जो है ये यहाँ पर आउटपुट मिलता है। तो दोस्तों ऐसा होता है कि जो solar panel का वोल्टेज होता है वो एक्यूरेट नहीं होता है। मतलब मान लीजिए कि solar panel से आपका जो है 22 वोल्ट दिखा रहा है तो वो प्रॉपरली 22 वोल्ट नहीं होता है। प्रॉपर 22 वोल्ट क्यों नहीं होता है? ये solar panel के साथ कभी क्या होता है, कभी धूप जो है बहुत ही कम रहता है या फिर ज़्यादा रहता है, तो इसके लिए क्या होता है कि वो वोल्टेज ऑटोमेटिक जो है ड्रॉप हो जाता है। तो इसलिए ये वोल्टेज थोड़ा ज़्यादा रहने से भी कोई मतलब नहीं है, उसका जो है वोल्टेज होता क्या है 12 वोल्ट का ही वो जो है मेन आता है, क्योंकि वोल्टेज ऑटोमेटिकली वो आधा हो जाता है। तो इसके लिए जो है ये 12 वोल्ट सिस्टम में आपको जो है 22 और 21 वोल्ट आपको देखने को मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो 12 वोल्ट का ही होता है, वोल्टेज थोड़ा ज़्यादा रहता है क्योंकि वो धूप के ऊपर निर्भर रहता है, धूप में जो है वो कभी ज़्यादा मिलता है कभी कम मिलता है। तो दोस्तों आपको ये भी एक जो है क्वेश्चन आएगा मन में दोस्तों कि ये 12 वोल्ट सिस्टम में क्यों 21 या 22 वोल्ट जो है आउटपुट मिलता है। तो ऐसा होता है कि दोस्तों ये धूप में जो होता है कि कभी-कभी धूप जो है बहुत ज़्यादा रहता है, कभी-कभी कम रहता है। तो उसमें क्या होता है जब आप लोड देते हैं तो वो वोल्टेज ऑटोमेटिक कम हो जाता है, एम्पियर जो मिलता है बहुत ही कम मिलता है, क्योंकि ये एसी करंट नहीं है दोस्तों, ये जो करंट होता है ये डीसी करंट होता है, तो डीसी सिस्टम होता है। इसलिए क्या होता है कि दोस्तों ये वोल्टेज जो है ये अगर ज़्यादा भी रहे तो वो ऑटोमेटिक जैसे ही लोड पड़ेगा ना तो बारह वोल्ट के आसपास ही वो वोल्टेज आ जाता है, वो ड्रॉप हो जाता है वोल्टेज। तो इसलिए जो है इक्कीस बाईस वोल्ट जो है आपको मिलता है। वैसे ही सेम अगर आपका चौबीस वोल्ट का solar system लेता है तो अगर आप लेते हैं तो उसमें जो अगर वोल्टेज आप देखेंगे एक solar panel का तो वो भी वो दिखाएगा डबल दिखाएगा, अड़तालीस सैंतालीस या जो है आपका फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स ऐसे ही आपको दिखाएगा कुछ। तो ये वोल्टेज में वही आपको सब मतलब आता है दोस्तों, ये बारह वोल्ट और चौबीस वोल्ट, चाहे आपका बाईस वोल्ट दिखाए या फिर इक्कीस वोल्ट दिखाए, बारह वोल्ट के अंदर ही आता है। तो इसका जो है वोल्टेज को मैं आपको अभी मैं बता देता हूँ। तो ये जो वोल्टेज जो है दोस्तों इसमें क्या होगा, आ, इसमें मान लीजिए कि हर एक जो है वोल्टेज है ये बारह वोल्ट का है, ये बारह, ये बारह और ये बारह, ठीक है। अगर आप चाहे पचास वाट का भी solar panel हो तो भी इसका वोल्टेज बारह ही आएगा, क्योंकि ये जो मैं पहले ही आपको बताया हूँ दोस्तों कि ये बारह वोल्ट solar system के साथ ही ये आता है। तो ये बारह वोल्ट solar system में आपको क्या मिलेगा, अब देखिए इसका वोल्टेज क्या होगा, तो इसमें वोल्टेज में क्या डिफरेंस आएगा दोस्तों, क्योंकि देखिए ये प्लस माइनस प्लस और माइनस इसका जो ऐसे कनेक्शन किया गया है, ये जो series कनेक्शन ऐसा होता है, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, ये वोल्टेज जो है वोल्टेज आपको इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। वोल्टेज जो है ये वोल्टेज आपका जो है इंक्रीज हो जाएगा। आ, कैसे आपको ये वोल्टेज ज़्यादा आपका हो जाएगा दोस्तों, ये जो बारह तीन बारह होता है दोस्तों, ये कितना होता है, छत्तीस होता है, छत्तीस वोल्ट आपको मिलेगा, ठीक है दोस्तों, छत्तीस वोल्ट आपको मिल जाएगा। इसमें इस ये जो है आपका दोस्तों series connection में आपका क्या हो गया, वोल्टेज आपका इंक्रीज होगा, मतलब वोल्टेज आपका जो है ज़्यादा आपको मिल जाएगा। लेकिन इसका एम्पियर जो है दोस्तों, अभी एम्पियर के बारे में सब मैं आपको बता देता हूँ। तो मान लीजिए कि 100 वाट का आपका पैनल है, इसका एम्पियर है, एक solar panel का एम्पियर आपको कितना मिलेगा, एक solar panel का आपका जो एम्पियर मिलेगा वो आपको मिलता है लगभग पाँच एम्पियर, ठीक है दोस्तों। तो हर एक में पाँच एम्पियर आपको मिलेगा। अगर आपका पचास वाट का solar है तो जो है वो आधा हो जाएगा, मतलब ये पचास वाट का है तो इसका जो एम्पियर मिलेगा आपको टू पॉइंट फाइव एम्पियर आपको मिलेगा, है ना। तो ये जो है एम्पियर क्या होगा दोस्तों, इसका एम्पियर आपका सेम रहेगा, ठीक है। चाहे अगर आप जो है ये, अगर आप पचास वाट का भी solar panel इसके साथ यूज़ कर रहे हैं तो ये अगर एम्पियर इसका 2.5 है और इसका अगर पाँच है तो ये 2.5 मेजर नहीं करेगा, ये पाँच ही मेजर करेगा, ठीक है दोस्तों। क्योंकि ये जो है ज़्यादा जो एम्पियर जनरेट हो रहा है वो पाँच हो रहा है, तो ये पाँच ही एम्पियर जो है पूरा रहेगा, इसका एम्पियर जो रहेगा वो सेम रहेगा, मतलब पाँच पाँच करके इसका जो है मल्टीप्लाई नहीं होगा। जैसे कि पाँच में तीन solar panel है तो ये तीन में अगर पंद्रह अगर आप करेंगे, पंद्रह अगर आप सोचेंगे पंद्रह होगा तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों, ये इसका जो है मल्टीप्लाई नहीं होगा। मल्टीप्लाई किसका होगा दोस्तों, मल्टीप्लाई होगा वोल्टेज का। ये जो है आपका वोल्टेज मिलेगा, ये छत्तीस वोल्ट आपको मिलेगा और जो एम्पियर रहेगा वो सेम रहेगा, ठीक है। ये पाँच ही एम्पियर आपको मिलेगा इसमें। आ, मतलब आप समझ पा रहे होंगे कि इसका जो वोल्टेज रहता है इस जो है series connection में, इसका वोल्टेज का, इसका series connection में क्या आता है दोस्तों, इसका जो है ये जो है आपका वोल्टेज जो है, ये वोल्ट जो है ये जो है आपका प्लस होता जाएगा चाहे जितना भी हो, और आपका एम्पियर जो है वो आपका सेम रहेगा, ठीक है। ये एम्पियर आपका सेम रहेगा, वोल्टेज आपका जो है मल्टीप्लाई होता जाएगा, चाहे आप चार solar panel हो या पाँच हो, जितना भी हो उसका जितना भी वोल्टेज रहेगा, चाहे बारह वोल्ट हो या फिर आपका चौबीस वोल्ट हो, उसके साथ वो मल्टीप्लाई हो के आपका जो है रिजल्ट आपको मिलेगा, इसका आउटपुट मिलेगा। अभी इसमें क्या आपको बेनिफिट मिलता है दोस्तों, इसका जो आपका बेनिफिट आपका मिलता है, इसका जो बेनिफिट आपको मिलता है, ये बेनिफिट है दोस्तों, इसके साथ आप जो solar system में जहाँ पर यूज़ किया जाता है वहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर उसका वोल्टेज का बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो। जैसे कि मान लीजिए अगर आपके पास 12 वोल्ट का अगर आपके पास एक फ़ैन है तो उसमें के लिए आपको कितना चाहिए, 12 वोल्ट ही चाहिए। लेकिन अगर आपका मान लीजिए यही फ़ैन अगर आपका जो है 150 वोल्ट का है तो आपको क्या 12 वोल्ट में अगर आप यही कनेक्शन करेंगे तो अगर आप series connection मतलब parallel connection में जब आपको बताऊंगा तो आपको मैं समझ में, इस एग्जाम्पल को आपको समझ में आएगा। तो इसके लिए आपको बस जस्ट अभी यही समझिए, तो ये 12 इस कनेक्शन इसीलिए किया जाता है कि वोल्टेज को इंक्रीज करने के लिए। जैसे कि ये 12 वोल्ट अगर इस पैनल है, 12 वोल्ट के साथ अगर आप एक पैनल के साथ चलाएंगे तो 12 वोल्ट चल जाएगा। लेकिन जो है अगर आपको ज़्यादा वोल्टेज का अगर कोई भी फ़ैन है, ज़्यादा वोल्टेज उसका ज़रूरत पड़ता है तभी वो फ़ैन रन करेगा, ठीक है। जैसे कि कोई भी एक फ़ैन हो वो डेढ़ सौ वोल्टेज आपका उसका ज़रूरत है दोस्तों, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको वोल्टेज को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा या फिर वोल्टेज को ज़्यादा चाहिए। जैसे कि आपको इसी एग्जांपल के साथ बता देता हूँ, ये बारह वोल्ट के साथ एक पैनल पे तो चल जाएगा, लेकिन अगर वही अगर आपके पास कोई दूसरा फ़ैन हो, जैसे कि अगर आपका छत्तीस वोल्ट का फ़ैन हो, वोल्ट का एक फ़ैन हो तो उसमें क्या होगा, आपको मल्टीप्लाई चाहिए दोस्तों, क्योंकि वोल्टेज ज़्यादा चाहिए। तो आपको उसमें क्या क्या आपको किसका कनेक्शन चाहिए दोस्तों, आपका जो है ये series कनेक्शन का आपका ज़रूरत पड़ेगा। अभी parallel connection में आपको बता देता हूँ दोस्तों। तो अभी ये parallel connection में आपको बता देता हूँ। ये parallel connection में आपको देखिए वैसे ही आपका सेम ही होता है। इसका क्या होता है दोस्तों, इसका अपोजिट हो जाता है। इसका जो इसमें क्या मिलता है आपको, वोल्टेज जो है मल्टीप्लाई होगा और एम्पियर जो सेम रहेगा। इसमें क्या है, टोटली अपोजिट हो जाएगा, मतलब इसमें आपका वोल्टेज जो है सेम रहेगा, एम्पियर मल्टीप्लाई हो जाएगा। मैं आपको इसका कनेक्शन भी समझा देता हूँ कैसा होता है। तो वही एग्जाम्पल के साथ आपको मैं बता रहा हूँ, सेम एग्जाम्पल रहेगा तीन solar पैनल के साथ। इसका जो है एक है ये प्लस, ये है माइनस, इसका भी है एक प्लस, इसका जो है एक माइनस, इसका एक प्लस और इसका एक माइनस। तो दोस्तों ये देख लीजिए, ये, आ, ये भी सेम है 12 वोल्ट सिस्टम के साथ ही मैं आपको बता रहा हूँ, और आपका ये भी सेम बता रहा हूँ वाट के साथ। ये भी 100 वाट 12 वोल्ट, ये भी 12 वोल्ट 100 वाट, या फिर चाहे आप इसको 50 वाट ले लीजिए या फिर 150 वाट ले लीजिए, कोई भी एक पैनल मतलब सेम 12 वोल्ट सिस्टम के साथ होना चाहिए, जो मैं आपको पहले बताया हूँ, या फिर 24 वोल्ट के सिस्टम के साथ आपको होना चाहिए। तो इसका कनेक्शन कैसा होता है दोस्तों, मैं आपको ये दिखा देता हूँ दोस्तों। देखिए इसका जो कनेक्शन होता है, इसका कनेक्शन है जितना भी प्लस होगा, जितना भी प्लस होगा वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो होगा, ये एक ही डायरेक्शन के साथ कनेक्ट कनेक्शन होगा, मतलब एक ही वायर के साथ कनेक्शन होगा। और माइनस भी है, ये भी एक ही वायर के साथ कनेक्शन होगा, मतलब इसका ये वाला जो है अलग-अलग जैसे हुआ है, मतलब इसके साथ ये वाला कनेक्शन हुआ है और इसका मेन कनेक्शन के साथ इसका कोई जो है संपर्क नहीं है। लेकिन ये इसमें क्या है कि मेन कनेक्शन के साथ जिसको आउटपुट इसमें जाएगा, ये भी एक आउटपुट जो है ये माइनस का जा रहा है और एक जो है आउटपुट जो है ये प्लस का जा रहा है। तो ये तीनों जो है ये आउटपुट के साथ तीनों पैनल या जितना भी पैनल हो, आप चाहे चार ले या पाँच ले, कोई भी दिक्कत नहीं है उसमें। तो वो इसका कनेक्शन कैसा रहेगा, ये जो है ये माइनस के साथ पूरा आउटपुट मिलेगा और प्लस के साथ पूरा आउटपुट मिलेगा। मतलब माइनस के साथ माइनस के साथ जितना भी solar पैनल आप एक ही आप वायर के साथ कनेक्शन कीजिए और आउटपुट ले लीजिए, और प्लस के साथ जितना भी जो प्लस है, जितना भी solar पैनल है उसके साथ जो है एक ही एक ही जो है वायर के साथ आप कनेक्शन कीजिए और उसको आउटपुट ले लीजिए, प्लस और माइनस। तो इसमें क्या मिलेगा दोस्तों, देखिए ये वोल्टेज कितना है, बारह बारह वोल्ट का है हर एक पैनल का, तो इसका वोल्टेज सेम ही रहेगा। ठीक है दोस्तों, इसका जो वोल्टेज है वो आपका सेम ही रहेगा, मतलब ये बारह वोल्ट ही रहेगा।
लेकिन एम्पियर जो है आपको वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। मतलब ये पाँच एम्पियर करके अगर आपको हर एक पैनल पे मिल रहा है पाँच एम्पियर करके, ए बी पाँच, ए बी पाँच, ए बी पाँच, तो पाँच पाँच तीन पाँच कितना हो गया दोस्तों, पंद्रह एम्पियर हो गया। यहाँ पर अगर आप पचास वाट का ढाई एम्पियर है वो भी ऐड हो जाएगा दोस्तों इसमें। तो इसमें क्या ऐड हुआ था दोस्तों, इसका वोल्टेज ऐड हुआ था क्योंकि ये बारह वोल्ट का था। ये पचास वाट का पैनल भी अगर बारह वोल्ट का था तो उसमें क्या है, वो वोल्टेज तो सेम ही दे रहा है, तो वो भी वोल्टेज ऐड हो जा रहा है, चाहे आपका ये दो आपका सौ सौ वाट हो, एक पचास वाट हो, लेकिन वोल्टेज बारह वोल्ट सिस्टम के साथ है तो भी वो ऐड हो जा रहा है। तो उसमें क्या हो रहा है, छत्तीस वोल्ट आपको मिल रहा है। और इसमें क्या होगा दोस्तों, आपका जितना भी एम्पियर मिलेगा वो आपका जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा। जैसे कि ये पाँच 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 आपका जो है टोटल पंद्रह आपको मिलेगा एम्पियर, आपको टोटल जो मिलेगा दोस्तों ये आपको मिलेगा पंद्रह एम्पियर मिलेगा। और अगर ये मान लीजिए पचास वाट का है तो ये इसका के अगर पचास वाट का कितना होता है दोस्तों, अगर आपके पास दो सौ, दो, सौ सौ है या फिर कोई डिफरेंट टाइप का solar panel हो तो उसमें अगर आपका जो है टू पॉइंट फाइव मिलता है तो वो भी ऐड हो जाएगा, मतलब दस पाँच पाँच दस और टू पॉइंट फाइव मतलब बारह पॉइंट फाइव आपका जो है एम्पियर ऐड हो जाएगा। और ये जो है ये दोनों डिफरेंस आप समझ पा रहे हैं दोस्तों, ये parallel और ये जो है series connection. तो ज़्यादातर जो solar system का कनेक्शन किया जाता है घर में, छोटा मोटा ऑफिस में, तो उसमें कनेक्शन क्या होता है दोस्तों, वो जो कनेक्शन होता है ये कनेक्शन जो है parallel connection ही किया जाता है। मेरा जो solar system है दोस्तों वो भी मैं parallel connection ही किया हूँ। और ज़्यादातर solar system होता है जो है घर में छोटा मोटा solar system रन करने के लिए वो जो है parallel connection ही किया जाता है, जो कि इन्वर्टर के साथ जो है कनेक्शन किया जाता है वो। और ये series connection भी जो है दोस्तों ये भी बहुत जगह होता है, जैसे कि आ, solar से, जैसे कि आपका मोटर, जैसे कि आप देखे होंगे कि जो solar से बहुत जगह जो है आपका जो है वो वायरिंग से आपका जो है पानी निकालने के लिए काम आता है, तो उसके लिए जो है ये series connection जो है किया जाता है। तो ये दो डिफरेंट टाइप का जो है ये solar connection है दोस्तों। आशा करता हूँ कुछ ना कुछ समझ में आपको आया होगा। और जितना भी हो सके मेरी तरफ से आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। और भी कुछ अगर आपके पास क्वेश्चन रहेगा तो ज़रूर कमेंट में आपको जो है कमेंट कीजिएगा, और जितना हो सके आपको आंसर देने का मैं कोशिश करूँगा। तो ये दोनों का डिफरेंस आपको समझ में आया दोस्तों। तो इसमें क्या होता है कि दोस्तों ये parallel में क्या होता है, आपका 12 वोल्ट के साथ मान लीजिए जितना भी अप्लायंस आप चला रहे हैं वो सब 12 वोल्ट का है, और आपको ज़्यादा अप्लायंस चलाना है, मतलब ज़्यादा आपका जो है बल्ब जलाना हो या फिर ज़्यादा आपका फ़ैन चलाना हो, तो उसमें ज़्यादा एम्पियर आपका ज़रूरत पड़ेगा दोस्तों 12 वोल्ट सिस्टम के साथ। तो उसमें आपको जो है ज़्यादा आप जो है लोड चला सकते हैं, ठीक है। ये मेन जो काम होता है दोस्तों ये लोड का होता है, तो इसमें ज़्यादा आप लोड चला सकते हैं। और इसमें जो है आपको ज़्यादा वोल्टेज ज़रूरत पड़ता है दोस्तों, आपका जो है ज़्यादा वोल्टेज रन करवाने के लिए, और ये वोल्टेज आपका सेम ही रहेगा लेकिन ज़्यादा लोड आप चला सकते हैं इसके साथ। तो आशा करता हूँ दोस्तों कुछ ना कुछ आपको जानकारी मिला होगा इस solar जो आपको मैं सिस्टम दोनों दिखाया हूँ, दो जो कनेक्शन का। और जो है आपको इसके साथ जो है और भी कुछ जानकारी आपको चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों यही है पूरा डिटेल्स इसका।
तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो के साथ जो मैं आपको दिखाया हूँ solar panel का कनेक्शन, जो कि parallel और सीरीज का कनेक्शन है, आपको कुछ ना कुछ जानकारी जरूर मिला होगा solar panel connection के बारे में। तो अगर इस वीडियो को पसंद आया दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, क्योंकि इस चैनल के अंदर आप जो है solar रिलेटेड वीडियो, साथ ही अनबॉक्सिंग और जो है टेक रिलेटेड वीडियो जो है वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।